गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे chhattisgarh करेंट अफेयर के वीकली रिवीजन में। आज हम एक से सात जुलाई के करेंट अफेयर्स का रिवीजन करेंगे और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। मुख्यमंत्री मितान योजना के विस्तार के बाद अब सभी नगर पालिकाओं में कितने तरह की सुविधाएं पहुंचाई जाएंगी? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पच्चीस। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने शनिवार को मुख्यमंत्री निवास कार्यालय में ना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग के अंतर्गत ना विभिन्न संचालित योजनाओं का विस्तार किया है। इसी अवसर पर श्री भूपेश बघेल जी ने मुख्यमंत्री मितान योजना का भी सभी नगर पालिकाओं में शुभारंभ किया, जिसके बाद अब मितान योजना के तहत जो है ना श्रमिक कार्ड सहित पच्चीस सेवाओं की सुविधा घर बैठे हितग्राहियों को मिलेगी। और अब मुख्यमंत्री मितान योजना के को ना प्रदेश के सभी चौवालीस नगर पालिकाओं में भी लागू किए जाएगी। मुख्यमंत्री मितान योजना जो है ना इसकी शुरुआत एक मई दो हज़ार बाईस से प्रदेश के समस्त चौदह नगर निगमों में प्रारंभ की गई थी और प्रारंभिक दौर पे ना इसके तहत ना तेरह प्रकार की सेवाएं उपलब्ध कराई जा रही थी, जो अब वर्तमान में पच्चीस प्रकार की हो गई हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, मुख्यमंत्री मितान योजना जो है ना चौदह नगर निगम और चौवालीस नगर पालिकाओं में लागू है और पच्चीस तरह की सेवाएं की सुविधा इसमें दी जा रही है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक दो हज़ार तेईस चौबीस में कितने तरह के पारंपरिक खेलों को शामिल किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सोलह। तो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक दो हज़ार तेईस चौबीस का आगाज जो है ना हरेली के त्योहार के दिन सत्रह जुलाई से होगा। इसमें दो श्रेणियों में ना सोलह प्रकार के खेलों को शामिल किया गया है और यह दो माह दस दिन तक चलने वाला यह खेल प्रतियोगिता जो है छह चरणों में आयोजित किया जाएगा। इस बार के जो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक है ना उसमें रस्सी कूद एवं कुश्ती को भी जोड़ा गया है और इस प्रतियोगिता का जो समापन होना है ना वो सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस को होगा। दोस्तों छत्तीसगढ़ी ओलंपिक में कौन कौन से खेल है ना उनकी भी लिस्ट मैंने यहाँ पे दे रखी है, जिसमें से ना चौदह पहले जो थे ना ये टोटल चौदह खेल जो है वो छत्तीसगढ़ी ओलंपिक में थे, लेकिन इस बार जो है ना रस्सी कूद और कुश्ती को ऐड कर दिया गया है, जिससे अब कुल सोलह खेल जो है सम्मिलित हैं। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने प्रदेश के नगरीय क्षेत्रों में कितने अर्बन इंडस्ट्रियल पार्क का शुभारंभ किया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अंठावन। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने chhattisgarh के चौदह नगर निगम और चौवालीस नगर पालिका में Mahatma Gandhi urban industrial park U I P A का शुभारंभ किया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने ना मुख्यमंत्री निवास में आयोजित कार्यक्रम में chhattisgarh के नगरीय क्षेत्रों में अंठावन अर्बन इंडस्ट्रियल पार्क यूपा का शुभारंभ किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा ना प्रति इंडस्ट्रियल पार्क में ना दो करोड़ रुपए की राशि निकायों को प्रदान की जा रही है।
अब शहरी क्षेत्रों में ना स्टार्टअप उद्यमियों तथा स्व सहायता समूहों को रोजगार के ना बेहतर अवसर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से Mahatma Gandhi rural industrial park RIPA की तर्ज पर अर्बन इंडस्ट्रियल पार्क यूपा की शुरुआत करने जा रहे हैं। और इसका जो वर्चुअल शिलान्यास है ना वो एक जुलाई दो हज़ार तेईस को किया गया है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यूपा जो है ना यू आई पी ए, इसकी जो वर्चुअल शिलान्यास है वो एक जुलाई दो हज़ार तेईस को किया गया है चौदह नगर निगम और चवालीस नगर पालिकाओं में। अगला प्रश्न है, chhattisgarh में कहां देश का सबसे लंबा मंदिर कॉरिडोर बनाया जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी दंतेवाड़ा में। भारत का सबसे लंबा मंदिर कॉरिडोर व दस फीट ऊंचा स्वचालित विशाल घंटा दंतेवाड़ा की शान होगा। माता दंतेश्वरी मंदिर परिसर में ना प्रदेश का पहला और सबसे बड़ा कॉरिडोर बनाया जा रहा है, जो साथ साथ देश का भी सबसे बड़ा कॉरिडोर है। उक्त स्थल पर ना स्वचालित मेटल से निर्मित दस फीट ऊंचा घंटा होगा, जो अपने आप में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा घंटा होगा। और साथ साथ एक सौ आठ दीप प्रज्वलित किए जाने के लिए चालीस फीट ऊंची स्तंभ भी शामिल है। आदिशक्ति पीठ मां दंतेश्वरी स्थित रिवर फ्रंट व कॉरिडोर योजना अंतर्गत जो है ना कार्य जो है चार चरणों में पूर्ण होना है और यह भारत का सबसे लंबा दो पॉइंट नौ पाँच किलोमीटर का मंदिर होगा। अतुल्य दंतेवाड़ा शीर्षक के नाम से ना दंतेवाड़ा में पर्यटन से रोजगार सृजन करने की अभिनव पहल को ध्यान में रखते हुए दंतेवाड़ा जिले में विकास कार्य किया जा रहा है और रिवर फ्रंट एवं कॉरिडोर भी इसी प्रोजेक्ट का हिस्सा है। मां दंतेश्वरी प्रांगण को छूकर बहने वाली जो डंकनी शंखनी नदी के किनारे ना रिवर फ्रंट का निर्माण किया जा रहा है। पूरे chhattisgarh में किसी भी धार्मिक स्थान में बन रहा प्रदेश का सबसे पहला और भव्य कॉरिडोर जो है ना वो होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन में chhattisgarh के कितने जिले शामिल हैं? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी तैंतीस जिले शामिल हैं। देश में जो है ना अनुवांशिक बीमारी सिकल सेल को दूर करने भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की शुरुआत की जा रही है और भारत में जो है ना वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल को खत्म करने के लिए पूरे भारत देश के सत्रह राज्यों के दो सौ अठहत्तर जिलों में यह मिशन संचालित है और इस मिशन में ना chhattisgarh के सभी तैंतीस जिलों को शामिल किया गया है। और राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की जो शुरुआत है ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक जुलाई दो हज़ार तेईस को मध्य प्रदेश के शहडोल से किया है। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री श्री टी एस सिंहदेव जो है Raipur के राजा तालाब स्थित हमर अस्पताल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस कार्यक्रम में जुड़ेंगे और वे जो है ना स्थानीय लाभार्थियों को sickle cell genetic status card भी वितरित करेंगे। और हाल ही में ना Raipur में सिकल सेल संस्थान के सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की आधारशिला भी रखी गई है।
अगला प्रश्न है, chhattisgarh में चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कितने राजस्व प्राप्ति का लक्ष्य रखा गया है? दोस्तों इसी प्रश्न को आपको दूसरे तरीके से पूछा जा सकता है, चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कितने हजार करोड़ रुपए के कर संग्रहण का लक्ष्य रखा गया? ध्यान रखिएगा, यहाँ पे राजस्व प्राप्ति बोला है, यहाँ पे कर संग्रहण का लक्ष्य बोला है, तो इस प्रश्न को आपको दोनों तरीके से पूछा जा सकता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बाईस हजार करोड़ का। वाणिज्यिक कर मंत्री श्री टी एस सिंहदेव ने Raipur के नवीन विश्राम भवन में विभागीय कामकाज की समीक्षा की और चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में बाईस हजार करोड़ रुपए के कर संग्रहण का लक्ष्य रखा गया है। इस वर्ष की पहली तिमाही मतलब एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से पच्चीस जून दो हज़ार तेईस तक चार हजार पांच सौ बारह करोड़ पैंतीस लाख रुपए का कर संग्रहण कर लिया गया है, जो पूरे वर्ष भर के लक्ष्य का इक्कीस प्रतिशत है। पिछले वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कुल सत्रह हजार आठ सौ आठ करोड़ छियासठ लाख रुपए की कर वसूली हुई थी। chhattisgarh में गुमशुदा बच्चों की पतासाजी के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया जा रहा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ऑपरेशन मुस्कान। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के निर्देश पर chhattisgarh में गुमशुदा बच्चों की पतासाजी के लिए ऑपरेशन मुस्कान चलाया जा रहा है। पुलिस महानिरीक्षक C I D Shri S C Dwivedi के पर्यवेक्षण में गुमशुदा बच्चों की पतासाजी हेतु chhattisgarh में व्यापी अभियान ऑपरेशन मुस्कान एक जून से तीस जून दो हज़ार तेईस तक चलाया गया, जिसमें राज्य पुलिस को बेहतर सफलता मिली है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने खबरवाद मासिक पत्रिका का विमोचन किया है? इसका सही उत्तर है option C Shri T S Singhdeo ji ने किया है। स्वास्थ्य एवं वाणिज्यिक कर मंत्री श्री टी एस सिंहदेव ने Raipur के नवीन विश्राम भवन में मासिक पत्रिका खबरवाद के पहले अंक का विमोचन किया और खबरवाद के संपादक कौन है? श्री श्रीकांत बाघमारे हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो खबरवाद है ना वो एक मासिक पत्रिका है। आपको ये भी पूछा जा सकता है कि किस टाइप की पत्रिका है, तो मासिक पत्रिका है। संपादक श्री श्रीकांत बाघमारे हैं। अगला प्रश्न है, हेलीकॉप्टर खरीदने वाले chhattisgarh के पहले किसान कौन बने हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन है डॉक्टर राजाराम त्रिपाठी बने हैं। देश के सर्वश्रेष्ठ किसान सम्मान से नवाजे गए chhattisgarh के नक्सल प्रभावित कोंडागांव जिले के रहने वाले उन्नत किसान राजाराम त्रिपाठी अपने एक हजार करोड़ की खेती की देखभाल के लिए हेलीकॉप्टर खरीदने जा रहे हैं। और राजाराम त्रिपाठी जो है ना वो पहले किसान है जो हेलीकॉप्टर खरीद रहे हैं, जिसकी लागत सात करोड़ रुपए की है। और हेलीकॉप्टर के लिए उन्होंने जो है हॉलैंड के विमान कंपनी से डील कर ली है। और डॉक्टर राजाराम त्रिपाठी जो है ना चार बार सर्वश्रेष्ठ किसान पुरस्कार से भी सम्मानित है। और chhattisgarh के साथ साथ देश के ऐसे किसान हैं जिसके जिनको सबसे ज्यादा बार सर्वश्रेष्ठ किसान का पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
chhattisgarh के कितने प्रतिशत रीपा में वाईफाई सुविधा उपलब्ध है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नब्बे प्रतिशत। रीपा की समीक्षा के दौरान अधिकारियों ने बताया कि chhattisgarh के नब्बे प्रतिशत रीपा में वाईफाई सुविधा उपलब्ध है। तीन सौ रीपा में से दो सौ सत्तर रीपा में वाईफाई से डिजिटल कनेक्टिविटी अच्छी होने के कारण युवा भी इसका लाभ उठा रहे हैं। साथ ही वाईफाई युक्त जो बारह रीपा हैं उसमें रेस्टोरेंट का भी संचालन हो रहा है। अगला प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा थोक बाजार chhattisgarh में कहां विकसित किया जाएगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन ए नवा Raipur में। chhattisgarh के नवा Raipur में देश का सबसे बड़ा थोक बाजार विकसित होगा और चार सौ अड़तीस दशमलव चार सात हेक्टेयर में प्रस्तावित थोक बाजार का निर्माण सेक्टर सत्ताईस में किया जाएगा। नवा Raipur अटल नगर विकास प्राधिकरण द्वारा इस थोक बाजार का निर्माण किया जाएगा। यहाँ छोटे बड़े सभी व्यापारियों के लिए आधारभूत जरूरी सुविधाएं होंगी। अगला प्रश्न है, केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण द्वारा वर्ष दो हज़ार तेईस की जारी की गई रैंकिंग के अनुसार विद्युत उत्पादन में देश भर में chhattisgarh का स्थान क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पहला। तो केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण द्वारा जारी वर्ष दो हज़ार तेईस रैंकिंग के अनुसार Chhattisgarh state power generation company विद्युत उत्पादन में पूरे देश में प्रथम स्थान पर है और बिजली के क्षेत्र में वर्ष दो हज़ार तेईस में chhattisgarh बिजली उत्पादन कंपनी पूरे देश में प्रथम स्थान पर रहा है। chhattisgarh की विद्युत कंपनी ने पचासी दशमलव सात एक फीसदी plant load factor P L F हासिल कर देश के तैंतीस बिजली घरों को पीछे छोड़कर पहला स्थान प्राप्त किया है। और दूसरे स्थान पर उड़ीसा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन है, जिसका प्लांट लोड फैक्टर चौरासी दशमलव नौ आठ प्रतिशत रहा है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये प्रश्न पहले भी व्यापम और पी एस सी में पूछा जा चुका है। तो ये प्रश्न आपको दूसरे तरीके से कैसे पूछेगा? केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण द्वारा जारी वर्ष दो हज़ार तेईस की रैंकिंग में Chhattisgarh state power generation company का स्थान कौन सा है? आपको इस तरीके से पूछा जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि जो Chhattisgarh state power generation company है उसका स्थान पहला है। इस रैंकिंग को जारी कौन करता है? केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण नई दिल्ली द्वारा जारी किया जाता है। अगला प्रश्न है, chhattisgarh में कहां गुजरात की तर्ज पर एकता मॉल खोला जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी Raipur में। chhattisgarh की राजधानी Raipur में गुजरात की तर्ज पर एकता मॉल खोला जाएगा। मॉल में एक जिला एक उत्पाद की तर्ज पर देश भर के जिलों की अलग अलग दुकानें खुलेंगी। इसमें दो सौ पचास करोड़ रुपए की लागत से पांच एकड़ में बनाया जाएगा। और इस मॉल के खुलने से क्या होगा, देश भर के हस्तशिल्प से जुड़ी सामग्री एक ही छत के नीचे आसानी से लोगों को मिल जाएगी। तो एकता मॉल में क्या होगा कि पूरे भारत में जो अलग अलग राज्य हैं, है ना, उनकी जो हस्तशिल्प से जुड़ी सामग्री है ना, उनके लिए अलग अलग तरह की दुक, दुकानें बनाई जाएंगे, जिसमें अलग अलग राज्य की हस्तशिल्प से संबंधित सामग्री मिलेगी।
वाहनों के फिटनेस की जांच के लिए chhattisgarh का पहला ऑटोमेटिक फिटनेस टेस्टिंग सेंटर कहां बना है? इसका सही उत्तर ऑप्शन है Raipur में। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के निर्देशानुसार वाहनों की जो फिटनेस जांच है ना, उसके लिए Raipur में chhattisgarh का पहला ऑटोमेटिक फिटनेस टेस्टिंग सेंटर तैयार हुआ है। इस सेंटर में अत्याधुनिक मशीनों द्वारा वाहनों की फिटनेस की जांच की जाएगी। सड़क हादसों को कम करने की दिशा में परिवहन विभाग द्वारा किए जा रहे प्रयासों की दिशा में इस सेंटर की स्थापना एक बड़ी उपलब्धि है। ट्रांसपोर्ट वाहन को जो है आठ वर्ष की आयु से प्रत्येक दो वर्ष में फिटनेस प्रमाण निरीक्षण करना होता है और आठ वर्ष से अधिक आयु के ट्रांसपोर्ट वाहन को प्रत्येक वर्ष फिटनेस निरीक्षण करना होता है। और ये जो नियम है ना, ये यात्री गाड़ी और माल वाली जो गाड़ियां होती है, वाहन होती है, उन दोनों के लिए है। पहले क्या होता था कि निरीक्षण का कार्य आर टी ओ ऑफिस में इंस्पेक्टर द्वारा किया जाता था और कई बार कैसा होता था कि अनफिट गाड़ियां रोड में चलते रहते थे तो उनका एक्सीडेंट का आशंका बनी रहती थी और ट्रांसपोर्ट वाहन से एक्सीडेंट होने से जान माल की हानि होती है। इन्हीं सब तथ्यों को ध्यान में रखते हुए जो है ना, हैवी गाड़ियों को फिटनेस एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से ऑटोमेटिक फिटनेस सेंटर में अनिवार्यता रूप से कराए जाने की अधिसूचना जारी की, की गई है। अगला प्रश्न है, ताइक्वांडो खेल में chhattisgarh के कितने खिलाड़ियों का राष्ट्रीय स्तर पर चयन हुआ है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, नौ खिलाड़ियों का। तो chhattisgarh के जशपुर के ना ताइक्वांडो स्टेडियम में छब्बीस जून से उनतीस जून दो हज़ार तेईस तक उन्नीसवीं राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता आयोजित की गई थी। इस प्रतियोगिता में ना खिलाड़ियों ने अपनी प्रतिभा का उच्च प्रदर्शन करते हुए ना नौ स्वर्ण पदक, चार रजत पदक और दो कांस्य पदक प्राप्त कर जिले को गौरवान्वित किया है। अब जो इसमें से चयनित खिलाड़ी है ना, वो राष्ट्रीय स्तर पर प्रदर्शन करेंगे और खिलाड़ी जो है ना जूनियर स्तर की प्रतियोगिता हेतु ना चार जुलाई दो हज़ार तेईस को बेंगलोर के लिए रवाना होंगे। इसी प्रकार ना कैडेट वर्ग के लिए चयनित खिलाड़ी पच्चीस जुलाई दो हज़ार तेईस को लखनऊ के लिए रवाना होंगे। अगला प्रश्न है, अठारहवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स टूर्नामेंट में बस्तर के खिलाड़ियों ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, दो स्वर्ण पदक जीते हैं। उत्तराखंड के जो देहरादून में छब्बीस व सत्ताईस जून को आयोजित अठारहवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स टूर्नामेंट में बस्तर की पूनम शर्मा ने तीस वर्ष से अधिक आयु में आठ सौ मीटर, पंद्रह सौ मीटर एवं पाँच हज़ार मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक हासिल किया है। वहीं जो कशुम शार्दुल ने बीस वर्ष से अधिक आयु में पंद्रह सौ मीटर और पाँच हज़ार मीटर में स्वर्ण पदक जीता है। तो जो बस्तर की पूनम शर्मा और कशुल शार्दुल है ना, इन दोनों ने दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है और ये दोनों बस्तर के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न है, chhattisgarh की युवा तैराक अल्योशा ने राष्ट्रीय जनजाति खेल महोत्सव में कौन से पदक जीते हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, बी और सी दोनों। तो chhattisgarh की जो युवा तैराक है ना अल्योशा ने ना रजत पदक और कांस्य पदक दोनों जीता है।
chhattisgarh की उभरती युवा तैराक जो है ना अल्योशा कुंजाम जो है ना वो मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल से उनके निवास कार्यालय में जो है ना मुलाकात किया है। और अल्योशा ने ना उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में प्रथम बार आयोजित राष्ट्रीय जनजाति खेल महोत्सव में तैराकी की दो स्पर्धाओं में दो पदक जीते हैं। मुख्यमंत्री से मुलाकात के दौरान जो है ना अल्योशा ने बताया कि उन्होंने जनजाति खेल महोत्सव में ना पचास मीटर फ्री स्टाइल में सिल्वर मेडल और सौ मीटर फ्री स्टाइल में ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। और अल्योशा कुंजाम जो है ना Raipur में कक्षा बारहवीं की छात्रा हैं और राष्ट्रीय जनजाति खेल महोत्सव का आयोजन जो है ना भुवनेश्वर में नौ से बारह जून दो हज़ार तेईस तक किया गया था। तो ध्यान रखिए दोस्तों, अल्योशा कुंजाम जो है ना वो तैराकी से संबंधित है, इन्होंने दो पदक जीते हैं। अगला प्रश्न है, वर्तमान में धन्वंतरी जेनेरिक दवा दुकान से सस्ती दवाओं की बिक्री के मामले में कौन सा पूरे प्रदेश में अव्वल है? इसका सही उत्तर है option D Raigarh. Dhanvantari generic दवा दुकान से ना सस्ती दवाओं की बिक्री के मामले में रायगढ़ नगर निगम पूरे प्रदेश में अव्वल चल रहा है। रायगढ़ में जो है ना धन्वंतरी जेनेरिक मेडिकल स्टोर से लोगों को बड़ी राहत मिली है। श्री धन्वंतरी जेनेरिक मेडिकल स्टोर योजना की जो शुरुआत है ना वो बीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से शुरू की गई है और योजना के तहत ना राज्य के समस्त नगरीय निकायों में श्री धन्वंतरी मेडिकल स्टोर खोले गए हैं। अगला प्रश्न है, महिला सशक्तिकरण अभियान को आगे बढ़ाते हुए किस जिले के नगरीय निकाय क्षेत्रों में एक चौक का नाम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नाम पर किया जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कबीरधाम में। महिला सशक्तिकरण अभियान को आगे बढ़ाते हुए कबीरधाम जिले के नगरीय निकाय क्षेत्रों में एक चौक का नाम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नाम पर किया जाएगा। कबीरधाम कलेक्टर श्री महोबे द्वारा बालिकाओं की जो सुरक्षा एवं सशक्तिकरण के लिए मिशन शक्ति के तहत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना को प्रभावशाली बनाते हुए हस्ताक्षर अभियान की शुरुआत की गई है। महिला एवं बाल विकास के जिला कार्यक्रम अधिकारी श्री आनंद तिवारी ने बैठक में बताया कि जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान है ना chhattisgarh राज्य के दो जिले रायगढ़ और बीजापुर में प्रारंभ किया गया था। वर्तमान में ना कबीरधाम जिले के बालिकाओं को भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का लाभ मिलने की सैद्धांतिक स्वीकृति प्राप्त हो गई है। अगला प्रश्न है, सामुदायिक और व्यक्तिगत वन अधिकारी पत्रों के वितरण के मामले में देश का अग्रणी राज्य कौन सा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए chhattisgarh. कैबिनेट मंत्री मोहम्मद अकबर ने बताया कि chhattisgarh सामुदायिक और व्यक्तित्व वन अधिकारी पत्रों के मामले में देश का अग्रणी राज्य है। chhattisgarh राज्य में पांच लाख छह हजार नौ सौ तिहत्तर सामुदायिक और व्यक्तिगत वन अधिकारी पत्रों का वितरण किया गया है, जिसका कुल रकबा एक सौ एक लाख बत्तीस हजार नौ सौ इकतीस एकड़ है। जो कुल सामुदायिक व्यक्तिगत वन अधिकारी पत्रों का जो वितरण किया गया है वो कुल पांच लाख छह हजार नौ सौ तिहत्तर है। इसमें से जो व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र है वो चार लाख संतावन हजार एक सौ पैंतालीस है और जो सामुदायिक वन अधिकार पत्रों का जो है ना उसकी संख्या पैंतालीस हजार नौ सौ पैंसठ है।
अगला प्रश्न है, chhattisgarh में राशन कार्ड हितग्राहियों का ई के वाई सी कराने में कौन सा जिला राज्य में प्रथम है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी बालोद। सार्वजनिक वितरण प्रणाली अंतर्गत माह जुलाई दो हज़ार तेईस में अग्रिम राशन भंडारण में बालोद जिला पूरे राज्य में अग्रणी है। और एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना के अंतर्गत ई के वाई सी कराने में बालोद जिला पूरे राज्य में अव्वल है। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.